बिहार के अधिकतर हिस्सों में पिछले तीन दिनों से बारिश का सिलसिला जारी है मौसम विभाग के अनुसार पिछले 24 गंटों के दौरान कुछ स्थानों पर भारी बारिश दर्ज की गई है अरर्या के फारविस गंज में सबसे अधिक बारिश होई है जिसका स्तर 143.2 mm बताया जा रहा है महीं कटिहार के बलरामपुर में 107.4 mm और मुजफरपूर के रेवा घाट में 99.4 mm बारिश दर्ज की गई है पत्ना की भी कुछ इलाकों में एक घंटे तक जमा जम बारिश हुई इसके अलावा कई स्थानों पर 60 mm से लेकर 100 mm तक बारिश हुई मौसम पूर्वा नुमान में कहा गया है कि अगले 4 दिनों तक प्रदेश में बारिश का सिस्टम सक्रिय रहेगा इसके साथ ही मौसम पूर्वा नुमान में मधूबनी, तर्भंगा, सुपॉल, अरर्या और किशनगन जिले में अगली 24 घंटे के दौरान एक-दो स्थानों पर भारी बारिश की चेतावनी दी गई है वहीं राजे के अनहिशों में हलकी से मध्यम बारिश की संभावना भी बताई गई है इस दौरान वज्रपात की भी छेतावनी जारी की गई है बिहार में जून महीने में सामानने से 38 प्रतिशत कम बारिश हो मौसम विभाग के अनुसार 1 जून से 1 जुलाई तक राजे में 107.8 mm बारिश होई जबकि इस दौरान राजे में 174.8 mm बारिश होती है इस तरह से बिहार राजे में अब तक 38 प्रतिशत कम बारिश होई मौसम विभाग के अनुसार 5 जुलाई तक राजी के विभिन हिशों में बारिस को लेकर अलर्ट जारी किया गया है मौसम पूर्वानुमान में बताया गया है कि रवीवार को कुछ जिलों में भारी बारिश हो सकती है इन जिलों में सीता मड़ी, मधुबनी, सुपॉल और अरर्या शामिल है जबकि 3 जुलाई को सीता मड़ी, मधुबनी, सुपॉल, अरर्या और किशन गंज के अलावा पूर्णिया, कटिहार और मधेपूरा में भी बारिश के आसार है मौसम विभाग के अनुसार अगले 5 से 6 जुलाई तक राज्य भर के विभिन इलागों में अच्छी बारिश होगी हलांकि मौसम विज्ञान के इंदर पटना ने जुलाई महीने में राज्य में सामान्य से कम बारिश का अनुमान जहताया है राज्य में पिछले 24 घंटे में सबसे अधिक तापमान 36.5 डिगरी सेल्सियस और अंगाबाद में रिकॉर्ड किया गया पटना का अधिक तापमान 36.6 डिगरी नालंदा का 32.5 नवादा का 35 गया का 34.9 जमुई का 33.7 भागलपुड का 32.6 खगड़िया का 33.6 और बेगु सराय का 32.6 डिगरी सेल्सियस दर्स किया गया है वालमिकी नगर का 28, मोदिहारी का 31.2, मुजफरपुर का 32.6, वैशाली का 32.1, अररिया का 32.1, पूर्णिया का 32.8, कटिहार का इतक 31.4, खगड़िया का 32.6 डिगरी सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है